नाम क्या है आपका? नाम मेरा मंगरू है तो मंगरू जी in future आप love marriage करोगे या रेंज marriage जिसमें तुम राजी हो जाओ जिसमें मैं राजी हो जाओ हाँ सकल देखिए कभी अपनी आयने में तुमने देखिए? हाँ देखिए बिना मेकप के मंगरू जी क्या हुआ है आपको ड्यूटी से घर जारता एक धमी पेट का दर्द सुरू हो गया पेट में दर्द हो रहा कोई नंबर वगेरा है घर वालों का? बिक्की गया है दवाई लेने दवाई लेने क्या है? कुछ खाया है सुबह से? नमकील लिया है दवाई के साथ खाऊ हुआ नमकील लिया है तो आप देख सकते हैं इन्होंने दोस्त को भेजा हुआ है दवाई लेने के लिए जो की नमकील लेके आए आगी दवाई अभी बोजाएगा सारदर्द ये तों ये तो बियर है तुम तो कह रहते हैं ये दवाई लेने गए है है तो ये तो दवाई है बीमारी क्या है parte है आपका नाम क्या है मेरा अच हमगरू जी आपकी कोई गSirर एक हर हाल फिलाल में सहाट करी है मान लो आपकी और उसकी लड़ाई हो जाती है और वो आपसे गुस्ता हो जाती है तो आप उसे कैसे मना होगे मना होगे नहीं और गुस्ते में आके उसने आपसे ब्रेक अप कर लिया तो तो दूसरी पटाओ मा कितने कमीने लड़के हो, और वो दूसरी भी नहीं पटी दो, तो तीसरी पटाओंगा, और अभी तो रुको, और तीसरी भी नहीं पटी तब, तो फिर तुमको पटाओंगा, मैं तो आल रेडी शादिश दाओ, मुझे कैसे पटाओंगे, जूटा न्याम लगा कि डिवोस कर तो फिर तुमारी जवरदस्ती साधी करवा दूगा, किस से, अपने आप से, प्यारी समझ गई, चक्का छोड़ो और कोई सरकारी नोकरी की तियारी करो, बस यह सोच ते रहो तुम, हमार देश की यूद की सबसे बड़ी और गंदी सोच यह, कि एक सरकारी नोकरी मिल जाए लेकिन कोई यह सोची निरा की जिन्द की जीने का असली मज़ा तो बिजनस करके जीने में है, अच्छा, इतना ग्यान दे रहो और खुद गरीब हो, किसने का मैं गरीब हूँ, किताब जो बेच रहे हो, गाज यावाद में डेड़ सोगस का पलोट हिया है, सत्तर हजार की पशची दो किस तबाकि हैं बड़ीया अग्यान देने अ देखिए मैं अच्छे से जानती हूं कि लड़किया ब्रेकप होने के बाद सेड हो जाती हैं आप लड़के क्या करते हो ब्रेकप के बाद क्यों दारू क्यों पीते हो उस लड़की को भूलाने के लिए उस लड़की को भूलाने क्यों चाहते हो दूसरी पटाने के लिए अब दूसरी क्यों पटाना चाहते हो फिर से ब्रेक अप करने के लिए अब फिर से ब्रेक अप क्यों करना चाहते हो दार पीने के लिए जाते वक्त मुझे देख के ऐसे मुश्कुराती थी लगता अपके प्यार में किर गी भाई फिर इनने कहा तेडले मन में कुछ है उसके तो मैंने उसका चार-पांथ दिन पीछा गिया तो एक दिन उनने मेरे को दिखा किया ऐसे नम्मर लिख के पेपर में भेका चार-पांथ दिन उसके बात हुई फिर एक दिन क्या हुआ कि ऐसी मैं उसके घुमाने ले गया ऐसी पतली गली में मैंने किस लेने की कोशिस करी उनने मेरे होट पे ना थपल मार जाए बहुत तेज से फिर अगले दिन उसके मेरे को फॉन करके कहती है मेरे घर पर आ जाओ कोई नहीं है अच्छा तो आप उसके घर गई होंगे कि मम्मी पापा बापी सा गई होंगे और आपको पलीस में बन करा दिया होगा नाई उसकी मम्मी पापा बापस नहीं आए थे इसको में लेके गया था ना कि मैं उपर छट पर चले आओंगा तो तू मीचे ना पहरदारी करी हो इस अच्छा है आपका नाम क्या है पंद्र जोगी आए आपका नाम क्या है अरे खालूं पहले आपसे एक सवाल था मेरा क्या आपकी नजर में कौन सा रिलेशंशिप जादा बेस्ट है मेरी नजर में सबसे बेस्ट रिलेशंशिप है लोंग डिस्टेंश रिलेशंशिप और बहुत सही है वो कैसे तू कि इसमें चारों खूच रहते हैं चारों कैसे बस समझ ना ले समझ गए बताना में समझी नहीं तुम्हें दिमाग होगा तब ना समझूगी री आप लूग प्लोके कहसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करता बताएगा मुझे बहुत पसंद्ध्ग है । अईसा देखना है तो शेयर और लाइक कॉमेंट करना ना होची है तो इसको फोलो कर लिजे इस पेज को तो बोस्तों नेस टाइंड से और दियुक्त दिया है